Dosto Aaj ke is video में हम बात करेंगे यूपी पुलिस में जो कंप्यूटर ऑपरेटर की बहाली निकाली गई है ग्रेड ए के पोस्ट पर, इसका फॉर्म आप कैसे भरेंगे, जिसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको इस video में लाइव दिखाई जाएगी। इस फॉर्म को भरने के लिए आपके पास जो क्वालिफिकेशन होगी वो बारहवीं पास होनी चाहिए और कंप्यूटर की सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए। इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए हमने video डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक उपलब्ध करा दिया है। इस Website पर आएंगे, पूरी जानकारी मिलेगी। सात जनवरी से आपका फॉर्म चल रहे हैं और इसका अंतिम तिथि अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक रखे गए हैं। बाकी एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो ऑल कैंडिडेट का चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए आप अगर अप्लाई करते हैं तो आपकी उम्र अठारह से जो है अट्ठाईस वर्ष होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें इंटरमीडिएट तो होनी ही चाहिए, जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ सब्जेक्ट आपका रहा होना चाहिए ट्वेल्थ में, मतलब साइंस स्ट्रीम से आपने पढ़ा होगा और आपके पास ओ लेवल का जो सर्टिफिकेट होता है वो होना चाहिए। या वैसे भी कैंडिडेट होंगे जिनके पास यही योग्यता नहीं है, उन्होंने डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में किया है, फिर भी वो इसके लिए एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको नीचे आना है, डायरेक्ट यहाँ पर ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन अप्लाई का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है, आपको इस Website पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको व्यक्तिगत जानकारी यानी पर्सनल डिटेल भरनी होगी। जैसा आपका जो भी फर्स्ट नेम होगा आप अपना फर्स्ट नेम यहाँ पर लिखेंगे और जो आपका लास्ट नेम होगा लास्ट नेम आपको यहाँ पर लिखेंगे। किसी का तीन अक्षर का नाम है तो फर्स्ट नेम वाला में ही, जैसे राम राहुल कुमार राज है तो राहुल कुमार आप फर्स्ट नेम में ही लिखेंगे और राज अंतिम नेम में लिखेंगे। इस अकॉर्डिंग आपको जानकारी को फिल करनी है और आपका जो पूरा नाम है यहाँ पर आप इस अकॉर्डिंग लिख दीजिएगा। बाकी डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी होगा, कैलेंडर मिलता है, जो भी आपका साल होगा यहाँ से आप उससे बढ़ा घटा सकते हैं, उससे चयन करेंगे। जो महीना होगा और जो डेट होगा उससे चयन करना है। यहाँ पर आपके पिताजी का जो नाम होगा सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग उस अकॉर्डिंग डालेंगे। माताजी का जो नाम होगा उसका जो स्पेलिंग होगा उसी अकॉर्डिंग डिटेल को आप फिल करिएगा। आपका जेंडर मेल है या फीमेल है बताएंगे। आप अपना मोबाइल नंबर को डालेंगे, उससे मोबाइल नंबर को दोबारा डालना है, अपना आधार नंबर डालना है, अब अपना ईमेल आईडी डालना है, ईमेल आईडी को दोबारा डालना है और यहाँ पर इंडियन को आपको चयन करना है। यहाँ पर देखिए कुछ अन्य इन्फॉर्मेशन है, इसमें कुछ जानकारी आपसे पूछी जाती है। जैसे यहाँ पर क्या आप उत्तर प्रदेश के अगर मूल निवासी है, मतलब उत्तर प्रदेश में ही आपका जन्म हुआ है, तो यहाँ पर आप एस करें। एस करेंगे तो अब यहाँ पर कई सारी जानकारी पूछी जाएगी, जैसे कि जो भी रिजर्वेशन का बेनिफिट दिया जाता है, जैसे एस सी एस टी हो गया, ओबीसी हो गया, ई डब्ल्यू एस वाला हो गया, और जो भी फ्रीडम फाइटर के नाती पोता नातिन होते हैं उनको मिलता है, एक्स सर्विसमैन वालों को मिलता है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर एस करेंगे। ये उत्तर प्रदेश वाले जो कैंडिडेट हैं उन पर ही आरक्षण का बेनिफिट मिलेगा। अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म को भरते हैं तो कोई आरक्षण का आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर जब एस करेंगे तो आपको बताना होगा, जैसे आपका जो निवास प्रमाण पत्र बना होगा वो किस लेवल से आपने बनाया है वो आप यहाँ से बता सकते हैं। बाकी आपने जो प्रमाण पत्र बनाया है वो कब इशू हुआ है वो डेट आप बताएंगे, और जो भी आपका निवास प्रमाण पत्र संख्या होगा उसका जानकारी आपको यहाँ पर देना है। फिर आपका जो भी होम डिस्ट्रिक्ट होगा उसकी जानकारी आपको देनी है। आपकी श्रेणी कौन सा है, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसकी जानकारी आपको देनी है। उस अकॉर्डिंग जैसे आप ओबीसी को चुने तो फिर आपको यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र भी आपको बोला जाता है कि आपने कहाँ से बनवाया है उसकी जानकारी दीजिए, कब बना है, उसका क्या सर्टिफिकेट नंबर है वो बताएंगे। और साथ ही साथ कैटेगरी एप्लीकेशन नंबर है तो आप दे सकते हैं, नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। तो इस अकॉर्डिंग जो यूपी वाले कैंडिडेट है यहाँ तक डिटेल आपको भरनी होगी। जैसा अगर कोई कैंडिडेट अदर स्टेट वाले हैं, बिहार वाले हैं, फॉर्म को भरते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर नो करेंगे। तो इतनी ही जानकारी आपको भरने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये जो यूपी वाले हैं उनको उतना डिटेल देना जरूरी है। बाकी आप जिस भी राज्य से फॉर्म को भरते हैं अपना स्टेट यहाँ पर बताएंगे और आप श्रेणी में आपको जनरल का ही ऑप्शन मिलेगा। तो इसको देखकर घबराना नहीं है, क्योंकि अदर स्टेट वाले जो भी होंगे आप किसी भी कैटेगरी से आते होंगे आप जनरल के थ्रू ही फॉर्म को फिल आउट कर पाएंगे। इन बातों को ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर देखिए यूपी वाले अगर कोई होंगे तो उनको यहाँ पर बोला जाएगा कि अगर आप फ्रीडम फाइटर से बिलोंग करते हैं तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं। यहाँ पर बोला गया कि अगर आप यूपी गवर्नमेंट में अगर यूपी सरकार की नौकरी अगर आप करते हैं, सरकारी नौकरी, तो यहाँ पर आप बता सकते हैं, नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो उसकी जानकारी यस नो में आप बता सकते हैं। तो यहाँ तक जानकारी फिल करना है। अब यहाँ से सबको जानकारी सामान्य ही फिल करना है। जैसे एजुकेशनल डिटेल पूछी गई है तो आपको सबसे पहले हाई स्कूल की जानकारी आपको देनी है। जैसे हाई स्कूल आपने किस बोर्ड से पढ़ाई किया है, बोर्ड का अपना नाम लिख दीजिएगा। किस मंथ में आपने उसे पास किया है वो मंथ यहाँ से पहले चयन कर लीजिएगा, और जो आपका साल होगा जिस साल आपने मैट्रिक पास किया होगा उसे चयन करने के बाद डन करेंगे, ये आपका आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए रिजल्ट पास आपको चुनना है, स्टेटस में आपका जो रोल नंबर है उसको यहाँ पर डालना है, और जो आपका दसवीं का सर्टिफिकेट होगा या आपके पास मार्कशीट होगा तो मार्कशीट के ऊपर में एक सीरियल नंबर लिखा होता है, उस नंबर को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। इसी अकॉर्डिंग इंटरमीडिएट की जानकारी देनी है। जैसे आपको डिग्री नेम में आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, तो अगर आपने फिजिक्स एंड मैथ पढ़ा है तो आप इस ऑप्शन को चुने, या आपने डायरेक्ट डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पर चुन सकते हैं, या अदर है तो अदर चुन सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी को यहाँ पर फिल करेंगे। जो भी आपका बोर्ड होगा वो बोर्ड बताएंगे, जो बारहवीं आपने किया होगा, रिजल्ट आपका कब आया है, यहाँ से फिर यहाँ भी आपको मंथ चुनना है, और जो आपका ईयर होगा जिस साल आपका रिजल्ट आया है उसे चुनने के बाद यहाँ पर डन करेंगे। अब ये पास है तो यहाँ पर पास चुनेंगे, रोल नंबर जो है आप यहाँ पर फिल करेंगे बारहवीं वाला, और सर्टिफिकेट या जो मार्कशीट नंबर है आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। वो लेवल का जो सर्टिफिकेट आपके पास है या D O E A double C certificate है या N I E L I T certificate है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर देंगे। जैसे डिग्री के नेम में आपने इनमें से कौन सा डिग्री लिया है वो जानकारी आप यहाँ पर फिल करेंगे। किस इंस्टीट्यूट से लिया है या किस बोर्ड, किस यूनिवर्सिटी से लिया है उसका जानकारी देना है। कब आपका जो है ये रिजल्ट जो है दिया गया है वो मंथ आप यहाँ पर बता दीजिएगा। जो आपके साल होंगे वो साल आप यहाँ से क्या करेंगे बताएंगे। और फिर नीचे में देखिए एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर डन का, जिस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको पास चुनना है स्टेटस में। जो भी रोल नंबर होगा आपका ये ओ लेवल सर्टिफिकेट का कंप्यूटर वाला वो आप यहाँ पर बताएंगे। और जो भी आपका अगर प्रमाण पत्र या सर्टिफिकेट नंबर है तो उसकी जानकारी आपको यहाँ पर आपको फिल करना है। तो इस अकॉर्डिंग जानकारी आपको यहाँ पर देनी है। फिर यहाँ पर देखिए कुछ जानकारी आपसे पूछी जाती है कि क्या आपने दो साल की न्यूनतम अवधि के लिए जो प्रादेशिक सेना होते हैं उसमें अगर आपने काम किया है तो यहाँ पर एस करेंगे। एस करेंगे तो आपको सर्टिफिकेट मिला होगा वो जानकारी देंगे, कब इशू किया गया है, प्रमाण पत्र का नंबर क्या है वो बताएंगे। अगर नहीं किया है तो नो करेंगे, जानकारी आपको भरने की जरूरत नहीं है। क्या आपने राष्ट्रीय कैडर कोर का जो है बी प्रमाण पत्र है, मतलब कि अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट बी वाला है तो आप यहाँ पर एस करेंगे। तो फिर सर्टिफिकेट कहाँ से इशू हुआ है, सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है और उसका नंबर क्या है वो बताएंगे। नहीं है तो आप नो करेंगे, ये जानकारी भरने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर पूछा गया है कि क्या आपने उत्तर प्रदेश सरकार अथवा केंद्र सरकार से मान्यता प्राप्त किसी संस्थान में कंप्यूटर हार्डवेयर और नेटवर्किंग पाठ्यक्रम में अगर आपने आ, किसी भी प्रकार की आ, जो आ, डिग्री है वो आप अगर आपने लिया होगा तो आप यहाँ पर एस करेंगे। एस करेंगे तो फिर आपको सर्टिफिकेट नंबर, कोर्स का नाम बताएंगे और सर्टिफिकेट जो है किस इंस्टीट्यूट या किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किए गए हैं उसकी जानकारी देंगे। नहीं है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। फिर आपको एड्रेस भरनी है। एड्रेस आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर बताएंगे, जैसे आपका जो भी विलेज होगा विलेज की जानकारी आप बता सकते हैं, एड्रेस वन में पोस्ट ऑफिस बता सकते हैं, एड्रेस टू में पुलिस स्टेशन, एड्रेस थ्री में बता सकते हैं, या जिस अकॉर्डिंग भी आपका एड्रेस लागू होता है उस अकॉर्डिंग जानकारी को फिल करें। यहाँ पर विलेज बताए, जो भी आपका स्टेट होगा स्टेट की जानकारी देनी है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा डिस्ट्रिक्ट बताएंगे और पिन कोड को यहाँ पर बताएंगे। किसी का यहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस, परमानेंट एड्रेस दोनों सामान्य है, इस चेकबॉक्स पर टिक करेगा, दोनों सामान्य हो जाएगा। अलग अलग है तो अलग अलग जानकारी को फिल करें। एक ऑप्शन मिलेगा प्रीव्यू एंड सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने प्रीव्यू सेक्शन आता है। पूरी जानकारी एक बार अच्छे से मिलान करना है। कोई जानकारी गलत है तो उससे आप सुधार कर सकते हैं। सभी जानकारी सही है तो यहाँ पर घोषणा वाले बॉक्स पर आएंगे तो सभी बॉक्स पर आपको टिक करना है। कैप्चा कोड को डालना है। एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट एंड नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है और आपके नंबर पर एक ओटीपी भी गया होगा। आप यहाँ पर एक्टिवेट वाले जो ऑप्शन दिए गए हैं जिस पर क्लिक करें, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालें, जो डेट ऑफ बर्थ आपने डाला है वो डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, ओटीपी को डालना है, कैप्चा कोड को डालना है। एक ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सफलतापूर्वक एक्टिवेट हो जाता है। आप सिंपली ओके वाले विकल्प पर क्लिक करें, जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिले हैं उसे फिल करें, अपना डेट ऑफ बर्थ को फिल करें, कैप्चा कोड को फिल करें, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करें।
लॉगिन करते ही आपके सामने पेमेंट का जो गेटवे है वो देखने को मिलेगा। पेमेंट आपका चार सौ रुपये सभी कैटेगरी का लग रहा है। आप सिंपली यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पे नाउ का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, पेमेंट आप जिस भी माध्यम से करना चाहे उस माध्यम को यहाँ से चयन करेंगे, जैसे debit card, credit card, UPI, जो भी आप चुनना चाहे उससे आप चयन करेंगे। जैसे हम यूपीआई को चुने हैं, यूपीआई क्यूआर कोड से करना है तो इसको टिक करने के बाद एक ऑप्शन यहाँ पर देखिए आपको मिलता है पे करने का, इस पर क्लिक करें। हालांकि ये हाईलाइट नहीं हो रहा तो आप अन्य कोई भी माध्यम से चुन सकते हैं, कार्ड का नंबर भी डाल सकते हैं, उसका एक्सपायरी मंथ ईयर जो भी होगा उसकी जानकारी देकर यहाँ से डायरेक्ट आप क्या करेंगे, पे नाउ वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जिसमें आपको फोटो, सिग्नेचर और अन्य जो भी डॉक्यूमेंट है वो देना होगा। जैसे फोटोग्राफ आपका बीस से पचास के बी में होगा, यहाँ से आप चूज करेंगे और यहाँ से अपलोड करेंगे। इसी अकॉर्डिंग सिग्नेचर यहाँ से चूज करेंगे और यहाँ से अपलोड करेंगे। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ये भी बीस से सौ के बी के अंदर में होगा। अब यहाँ पर आपको अपना कंप्यूटर का जो ओ लेवल सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करना है। फिर आपका जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है उसे अपलोड करना है, निवास सर्टिफिकेट अपलोड करना है। एक ऑप्शन मिलेगा फाइनल सबमिशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा प्रिंट एप्लीकेशन का, जिस पर क्लिक कर कर इसका प्रिंट आप ले सकते हैं। इस प्रकार आप सभी कैंडिडेट उत्तर प्रदेश में जो डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो भर्ती निकाली गई है पुलिस में, तो इसका फॉर्म आप इजीली भर सकते हैं। अगले video में मैं बात करूंगा प्रोग्रामर का फॉर्म कैसे भरना है, जिसका पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको चैनल पर मिल जाएगा, वो video आप देख पाएंगे। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।